हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे, अच्छे से होंगे, आपकी सेहत अच्छी होगी, खुश होंगे। और अभी तक जितनी भी वीडियोस मैंने इस चैप्टर से रिलेटेड यानी sexual reproduction in flowering plant से रिलेटेड मैंने 10 वीडियोस बना लिया है, 10 क्लास हमारी हो चुकी है। आप लोगों ने उसको अच्छे तरीके से, उसके प्रॉपर तरीके से आप लोगों ने वीडियोस को सुना होगा, कॉन्सेप्ट्स को समझा होगा, जो क्वेश्चन मैंने उसमें बताया उसे अच्छे तरीके से समझा होगा और उसके प्रॉपर नोट्स भी तैयार कर लिए होंगे। इस वीडियो में बेटा ये हमारे इस क्लास की, इस, इस चैप्टर की यानी sexual reproduction in flowering plant की सबसे लास्ट वीडियो है जो कि apomixis और पॉलीएम्ब्रियोनी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड है। ये हमारी सबसे लास्ट है, आज हमारा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है बेटा, तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। क्या हम लोग स्टार्ट करते हैं apomixis क्या होती है। आप लोगों ने नाम सुना होगा apomixis का कि apomixis क्या होती है। एक्चुअली जिस तरीके से याद करिए, पिछले की क्लासेस में मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था जिसे पार्थिनोकार्पी कहते हैं। पार्थिनोकार्पी में मैं बेटा मैंने एक बात बताई थी आप लोगों को पार्थिनोकार्पी की, development of seed without sorry development of fruit without fertilization को हम लोग पार्थिनोकार्पी कहते हैं, यानी फर्टिलाइजेशन ना हो और गैमीट जो है वो डायरेक्ट फॉर्म कर जाए उसे पार्थिनोकार्पी कहते हैं। अब अगर सीड का फॉर्मेशन हो और उसमें फर्टिलाइजेशन ना इन्वॉल्व हो तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, apomixis कहते हैं। ठीक है बेटा, apomixis कहते हैं। Apomixis का टर्म सबसे पहले विंकलर ने दिया था। इसका टर्म सबसे पहले विंकलर ने दिया। होता क्या है, formation of seed, formation of seed without fertilization, without fertilization को ही हम लोग क्या कहते हैं, विदाउट फर्टिलाइजेशन को हम लोग क्या कहते हैं, apomixis. और इस तरह के सीड को एपोमिक्सिड सीड कहते हैं। अच्छा, apomixis जो सीड है या apomixis प्रोसेस जो है ज्यादातर जो एस्टेरेसी फैमिली और ग्रासेस के केस में पाया जाता है, मेनली इन, ठीक है, ज्यादातर ये जो एस्टेरेसी फैमिली है, जैसे इसका कोई एग्जांपल जैसे सनफ्लावर, ये इसका एग्जांपल है, मैरीगोल्ड, ये बेटा एस्टेरेसी फैमिली का एग्जांपल है। यही दो आ, आ, होते हैं, दो ग्रुप्स होते हैं, ये और ये, जिनमें मैक्सिमम, जिनमें apomixis कंडीशन पाई जाती है। ठीक है, अच्छा नेक्स्ट देखते हैं।
ठीक है बेटा, क्या मैंने लिखा है? Apomixis is a form of asexual reproduction. जाहिर सी बात है ये तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का ही पार्ट होगा, क्योंकि इसमें फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है। गैमीट का तो फॉर्मेशन हो रहा है, और जाहिर सी बात है गैमीट बने हैं तो इसका मतलब मियोसिस इन्वॉल्व हुई होगी, लेकिन यहां पर ऐसा नहीं भी होता है। तो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है ये, it is a form of asexual reproduction that mimics sexual reproduction. ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट क्या है कि ये जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ये जो एपोमिटिक सीड का फॉर्मेशन होता है उसके मेनली दो तरीके होते हैं। देखो बेटा, एपोमिटिक सीड्स के बना, बना, के, कैसे बनाया जाए, है ना, उसके सेवरल मेथड्स होते हैं। जैसे उसमें सबसे पहले हम देखते हैं, सबसे पहला जो मेथड है वो मेथड इस तरीके से है कि कुछ स्पीसीज में ऐसा होता है कि डिप्लॉयड एग का फॉर्मेशन होता है। कुछ स्पीसीज में डिप्लॉयड एग का फॉर्मेशन होता है। एग जो होती है वो कैसी होती है? डिप्लॉयड होती है। आप कहेंगे सर ये पॉसिबल नहीं है। एग कैसी होती है? जो हमने पीछे की क्लासेस में सारी पढ़ रखी है, वो शुरू में पढ़ रखा है, उसमें हमने बताया कि मियोसिस होती है और एग कैसा होता है, क्योंकि गैमीट होता है ये हैप्लॉइड होता है, ठीक है। लेकिन यहां पर एग होगा, एग कैसा होता है? डिप्लॉयड होता है। और क्यों ऐसा होता है? क्योंकि देखो आप ये बताइए, एग याद करिए, अपने नोट्स पलटिए आप लोग और मेरी थर्ड वीडियो में जाइए जहां पर मैंने एग का फॉर्मेशन आप लोगों को दिखाया है, तो वहां पर देखिए मैंने आपको बताया था कि एग का फॉर्मेशन किससे होता है? एमएमसी से होती है, है ना। एमएमसी मतलब megaspore mother cell, megaspore mother cell होती है। याद आ रहा है बेटा? मेगास्पोर मदर सेल होती है। और मेगास्पोर मदर सेल कैसी होती है? टू एन होती है, ठीक है। और याद करिए वहां पर तो हम क्या पढ़ रहे थे कि मेगास्पोर मदर सेल में जब मियोसिस हो रही थी, याद करो मैंने वहीं पर बताया था बेटा आप लोगों को कि मियोसिस में क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाता है, प्लॉइडी हाफ हो जाती है। तो जब मियोसिस हो रही थी तो क्या हो रहा, हो रहा था? एक बन रहा था और एक कैसा था? एन था। लेकिन यहां पर क्या होगा? विदाउट रिडक्शन डिवीजन हो रहा है, विदाउट रिडक्शन डिवीजन, यानी मियोसिस नहीं हो रही है। ठीक है भाई, मियोसिस नहीं हो रही है, तो एमएमसी यानी मेगास्पोर मदर सेल उसने एक बना दिया। अच्छा, अब उसने एक बना दिया बेटा, अब ये एक क्या करेगा, डायरेक्ट डेवलप कर जाएगा किसमें, एम्ब्रियो में, और वो एम्ब्रियो फिर सीड का, सीड का फॉर्मेशन करेगा। ठीक है, तो ये एम्ब्रियो भी कैसा होगा, टू एन होगा। ये एक जो है ये डेवलप कर जाएगा एम्ब्रियो में, और ये एम्ब्रियो बेटा डेवलप करेगा तो क्या बनाएगा, सीड। अब आप देखिए, क्या इस पूरे प्रोसेस में जो मैंने आप लोगों को समझाया है सामने, क्या यहां पर कहीं पर भी फर्टिलाइजेशन हुआ है? बताओ, क्या male gamete female gamete fuse किए हैं कहीं? तो आप कहेंगे नहीं, फ्यूज कर, फ्यूजन कहीं पर भी नहीं हुआ है, इसीलिए हम इसे क्या कहेंगे, Apomixis. ये जो सीड का फॉर्मेशन हो रहा है, ये, ये सीड का जो फॉर्मेशन हुआ है ये Apomixis सीड कहलाएगा। क्यों? क्योंकि यहां पर कहीं पर भी फर्टिलाइजेशन नहीं हुआ है। ठीक है बेटा, ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब दूसरा देखो, दूसरा देखिए आप लोग, इसे हम लोग दूसरे वाले को एडवेंटिव एम्ब्रियोनी या एडवेंटेटिव एम्ब्रियोनी भी कहते हैं, या स्पोरोफिटिक, स्पोरोफिटिक बडिंग भी कहते हैं। ठीक है, स्पोरोफिटिक बडिंग भी कहते हैं। इसमें देखो क्या होता है बेटा, आपको ये बात पता है कि न्यूसिलस या इंटेगुमेंट की सेल कैसी होती है, क्या वो हैप्लॉइड होती है? वो डिप्लॉइड होती है। और याद करो तुम लोग, अब याद करो बेटा, याद करिए आप लोग, ये एमएमसी कहां से बनता है? याद करो, ये एमएमसी मेगास्पोर मदर सेल कैसे बनता है? तो बेटा ये भी तो किसका पार्ट होता है, न्यूसिलस का ही तो होता है। याद करो, न्यू-, न्यूसिलस की जो सबसे लार्ज, जिसमें साइटोप्लाज्म ज्यादा होता है, जो सबसे बड़ी वाली सेल होती है, उसे ही हम लोग मेगास्पोर मदर सेल कहने लगते हैं। और उस मेगास्पोर से फर्दर ये होता है, ये नॉर्मल प्रोसेस होता है। अब एडवेंटिव एम्ब्रियोनी या स्पोरोफिटिक बडिंग में क्या होता है कि ये जो न्यूसिलस या जो इंटेगुमेंट होता है, जो कैसे होते हैं, डिप्लॉयड होते हैं, वो डायरेक्ट डेवलप कर जाते हैं और क्या बनाते हैं, बोलो बेटा, वो डायरेक्ट डेवलप करके क्या बना लेते हैं, एम्ब्रियो बना लेते हैं।
है ना, डायरेक्ट एम्ब्रियो बनाते हैं और ये एम्ब्रियो सीड बनाता है। तो इस जब न्यूसिलस या इंटेगुमेंट इन्वॉल्व होता है in the formation of embryo या सीड में, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं? एडवेंटेटिव एम्ब्रियोनी या स्पोरोफिटिक बडिंग कहते हैं। देखो इसे स्पोरोफिटिक बडिंग क्यों कहते हैं ये समझ लो, स्पोरोफिटिक लफ्ज क्यों इस्तेमाल किया हमने। देखो अब यहां पर तुम देखो, यहां पर अगर ये नॉर्मल केस है, है ना, सॉरी नॉर्मल तो मतलब ये कि इसमें एग इन्वॉल्व हो रहा है। अगर इस केस में देखो तो स्पोरोफाइट क्या क्या है, तुम कहोगे स्पोरोफाइट न्यूसिलस है, एमएमसी भी स्पोरोफाइट है, ठीक है, ये उसके बाद गैमेटोफाइट है, फिर ये भी स्पोरोफाइट का पार्ट होता है, ये भी स्पोरोफाइट का पार्ट होता है। भाई यही तो होता है, यही तो होता है स्पोरोफाइट। अब यहां पर देखिए इसे स्पोरोफिटिक बडिंग इसलिए कहते हैं कि यहां पर एम्ब्रियो सीड का फॉर्मेशन भी हो रहा है, लेकिन <laughs> एम्ब्रियो या सीड के फॉर्मेशन में कोई भी गैमेटोफिटिक स्ट्रक्चर नहीं इन्वॉल्व हो रहा है। अब बताओ कहीं इन्वॉल्व हुआ है? डायरेक्ट न्यूक्लियस ने क्या बना, न्यूसिलस सेल्स ने क्या बना लिया, एम्ब्रियो बना लिया। आपको पता है कि चाहे न्यूसिलस की बात करिए चाहे इंटेगुमेंट की बात करिए तो ये भी स्पोरोफिटिक पार्ट है, और एम्ब्रियो क्या है, ये भी स्पोरोफिटिक पार्ट है। क्या बीच में कोई गैमेटोफिटिक पार्ट आया? क्या एम्ब्रियो, क्या, क्या एक जैसी कोई चीज आई? नहीं आई। तो इसीलिए हम इसे क्या कहते हैं, स्पोरोफिटिक बडिंग कहते हैं। ठीक है बेटा, समझ में आया? ये है आपका कुछ तरीके हैं एपोमिटिक सीड के फॉर्मेशन के। अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं। नेक्स्ट क्या है हमारा, what is the significance of apomixis, है ना। सिग्निफिकेंस क्या है, फायदे क्या है? तो सबसे पहले फायदे ये होते हैं कि apomixis, क्योंकि इसमें फर्टिलाइजेशन नहीं हो रहा है, मियोसिस नहीं हो रही है। देखो याद करो तुम लोग, मैं कई बार बेटा अपने टॉपिक्स में बता चुका हूं कि मियोसिस की वजह से क्या होता है। जब कहीं पर भी मियोसिस होगी तो वेरिएशन डेवलप होगा, और वेरिएशन अगर होगा तो जेनेटिकली डिफरेंट ऑफस्प्रिंग्स का फॉर्मेशन होगा। भाई यही तो है। आपने क्या कभी कहते हैं वो अलग-अलग तरह के बैक्टीरिया देखे हैं? सारे बैक्टीरिया एक तरह के होते हैं क्योंकि वो क्लोन होते हैं, क्योंकि उसमें किसी भी तरह का मियोसिस नहीं होती है, माइटोसिस होती है। लेकिन अगर आप ह्यूमन में देख लीजिए तो आप पाएंगे कि फादर मदर अलग तरह की है, फादर अलग तरह का, उसका लड़का अलग तरीके का है, उसका जो, अ, बच्चा जो है वो अलग तरीके का, उसके ऑफस्प्रिंग अलग तरीके। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि, अ, ह्यूमंस में क्या होती है, मियोसिस होती है, और मियोसिस की वजह से क्या होता है, वेरिएशन डेवलप होता है और जेनेटिकली अलग-अलग तरह की, अ, ऑफस्प्रिंग्स का फॉर्मेशन होता है। लेकिन क्योंकि एपोमिटिक सीड में किसी भी तरह का बेटा मियोसिस नहीं हो रही है, मैंने अभी आप पिछली, पिछली, पिछली स्लाइड में दिखाई है, यहां पर मियोसिस नहीं हो रही है। देखो या भाई यही तो मियोसिस होती है, नॉर्मल केस में तो यहां मियोसिस होती है, तभी तो एमएमसी से एग बनता है और वो एन बनता, ए, ए, एग एन होता है। लेकिन यहां पर क्योंकि मियोसिस नहीं हो रही है, यहां पर विदाउट रिडक्शन डिवीजन है, तो डायरेक्ट एमएमसी जो है वो एग बना लेगा, यानी यहां पर क्या होगा, वेरिएशन नहीं होगा। ठीक है, तो वेरिएशन जब नहीं होगा यानी मियोसिस नहीं होगी तो जेनेटिकली डिफरेंट ऑफस्प्रिंग का फॉर्मेशन नहीं होगा, बल्कि जेनेटिकली सिमिलर प्लांट्स का फॉर्मेशन होगा। ठीक है बेटा, तो मेन इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या है apomixis की, कि it help in the formation of genetically similar plants. ठीक है, जेनेटिकली सिमिलर प्लांट्स के क्यों ऐसा होता है, क्योंकि इसमें मियो-, भाई यहां पर आप लिख भी सकते हैं ब्रैकेट में क्यों जेनेटिकली सिमिलर प्लांट्स का फॉर्मेशन हो रहा है, क्योंकि मियोसिस नहीं होती है। ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट क्या है बेटा, it help in maintenance of character, है ना, it help in maintenance of character because there is no meiosis. अब देखो होता क्या है, मैंने आपसे कहा कि मेंटेनेंस ऑफ कैरेक्टर यानी कोई वेरिएशन नहीं आएगा, यानी पेरेंट्स जैसे होंगे, है ना, जैसे पेरेंट्स होंगे एकदम उसी तरह के उसकी ऑफस्प्रिंग भी होगी। क्यों? क्योंकि मियोसिस नहीं हो रहा है, और मियोसिस ना होने की वजह से क्या होगा, कोई वेरिएशन डेवलप नहीं हो पाएगा। ठीक है बेटा, ये दूसरा पॉइंट है। अब इसमें जो तीसरा पॉइंट है, जो एपोमिटिक सीड होती है ये generally free, uh, free from infection है ना, ठीक है, ये जनरली फ्री फ्रॉम इंफेक्शन होती है। अब नेक्स्ट और इंपॉर्टेंट पॉइंट देते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका चौथा, वो क्या है बेटा, जो हाइब्रिड सीड्स जो होती हैं, आमतौर पर जो हाइब्रिड वेराइटीज होती हैं या हाइब्रिड सीड्स होती हैं वो बहुत ज्यादा प्रोडक्टिव होती हैं, है ना। पहले हाइब्रिड सीड समझो, हाइब्रिड क्या होती है। देखिए हाइब्रिड असल में दो कैरेक्टर्स, दो या दो से ज्यादा कैरेक्टर्स जब आपस में मिलते हैं तो उसे हाइब्रिड कहते हैं। यानी मान लीजिए अगर मैं एक बात कहता हूं, एक समझाता हूं कि एक पैर, एक पेरेंट्स ये हैं, ये पेरेंट्स फर्स्ट हैं, ये पेरेंट्स फर्स्ट हैं और ये पेरेंट्स सेकंड है, यानी ये मेल है मान लीजिए या फीमेल है, ठीक है, ये मेल है ये फीमेल है। हाइब्रिड तब बनता है जब दो डिफरेंट वैरायटीज आपस में क्रॉस होती हैं या, या जो या जब दो स्पीसीज, दो अलग-अलग स्पीसीज आपस में क्रॉस होती हैं तो उससे जो ऑफस्प्रिंग होती है वो हाइब्रिड होती है। अब जैसे ये समझिए, मान लीजिए ये पेरेंट वन है, ये टू है, ये मेल है, ये फीमेल है, ये दोनों अलग-अलग वैरायटी के हैं, ठीक है बेटा। मान लीजिए समझाने के लिए हम मैंगो का एग्जाम्पल दे रहे हैं, क्योंकि मैं आपको कल बता चुका हूं, नेक्स्ट वीडियो में हम लोग, लास्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि आम की बात, आम का मौसम है तो आम की ही बात करेंगे। अब मैंगो के केस में मान लीजिए, मान लीजिए ये वाला जो, ये वाला जो मैंगो है, इससे जो मैंगो डेवलप होता है वो उसका प्रोडक्शन तो बहुत ज्यादा होता है, ठीक है, यानी आ-, आम के पेड़ पे आम का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा होता है, लेकिन वो टेस्टी नहीं होता है, ठीक है, टेस्ट नहीं होता है। तो हम यहां पे कह ले रहे हैं कि यहां पर क्या होता है, इसमें प्रोडक्शन ज्यादा होता है लेकिन टेस्ट नहीं होता है। अच्छा, जो P2 वाली जो ऑफ स्प्रिंग है वो कैसी है, जो, जो वैरायटी है वो कैसी है बेटा, ये जो दूसरी वाली वैरायटी है वो ऐसी है कि उसमें प्रोडक्शन तो बहुत ज्यादा नहीं होता है लेकिन इस आम में बहुत टेस्ट होता है, ठीक है, इस आम में क्या होता है, बहुत टेस्ट होता है। अब आप अगर क्या करिए, इन दोनों वैरायटीज को आपस में क्रॉस करा दीजिए, ठीक है। अब जो ऑफ स्प्रिंग बनेगी वो कैसी होगी, वो ऑफ स्प्रिंग ऐसी होगी कि उस ऑफ स्प्रिंग में बेटा प्रोडक्शन भी ज्यादा होगा और उस आ, उस आम में टेस्ट भी ज्यादा होगा। तो ये जो होगा, ये वाली ऑफ स्प्रिंग जो होगी ये हाइब्रिड कहलाएगी, क्योंकि हमने दो अलग वैरायटीज को आपस में क्रॉस कराया था। तो अब जो, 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 अ, जो ऑफ स्प्रिंग, ये जो ऑफ स्प्रिंग या प्रोजनी जिसे हम लोग कहते हैं, अब ये जो ऑफ स्प्रिंग या जो प्रोजनी है इसका कैरेक्टर जो होगा बेटा, इसके जो कैरेक्टर्स होंगे वो अपने पेरेंट से हमेशा सुपीरियर होंगे। इसे हम लोग हाइब्रिड वाइगर कहते हैं, ठीक है, हाइब्रिड वाइगर कहते हैं कि ये जो ऑफ स्प्रिंग है, ऑफ स्प्रिंग में जो कैरेक्टर्स हैं वो हमेशा अपने पेरेंट्स से ऊपर होंगे। और सही बात भी है, देखो यहां पर एक पेरेंट्स ऐसा है जिसका प्रोडक्शन अच्छा है आम का प्रोडक्शन अच्छा है लेकिन टेस्ट नहीं है, एक कैसा प्रोडक्शन कम है लेकिन टेस्ट बहुत ज्यादा है। लेकिन अब जो ऑफ स्प्रिंग पैदा हुई वो कैसे है, उनमें प्रोडक्शन भी ज्यादा है और टेस्ट भी ज्यादा है, तो ये हाइब्रिड कहलाएँगे। बात समझ में आ गई? इस वक्त बेटा, इस वक्त पूरी दुनिया में हाइब्रिड वेराइटीज का ही डेवलपमेंट किया जा रहा है। हम लोग जब बायोटेक्नोलॉजी पढ़ेंगे तो वहाँ पर हम लोग डिटेल में हाइब्रिड्स पर डिस्कशन करेंगे। हाइब्रिड किस तरीके से हाइब्रिड, हाइब्रिड टेक्नोलॉजी जो है वो हम एग्रीकल्चर में बहुत ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, वो हम वहाँ पर डिस्कशन करेंगे। तो हाइब्रिड क्या है? हाइब्रिड वेराइटीज, ये बात सही है कि ज्यादा प्रोडक्टिव होती हैं, ठीक है, ज्यादा प्रोडक्टिव होती है। अब भाई ऐसे ही समझो, फिर यहीं पे होती है कि मान लो एक वैरायटी ऐसी है, ये चावल की दो वैरायटी की हम बात कर रहे हैं, हम राइस की दो वैरायटी की बात कर रहे हैं। एक वैरायटी ऐसी है जिसका प्रोडक्शन ज्यादा है, है ना, और एक लेकिन क्या है, उसकी साइज बहुत छोटी-छोटी होती है चावल की, चावल के जो ग्रेन्स होते हैं, जो दाने हैं, उनकी साइज छोटी-छोटी होती है। लेकिन जो दूसरी वैरायटी है बेटा वो कैसी है, उसके ग्रेन की साइज बड़े हैं लेकिन प्रोडक्शन कम होता है। तो यहाँ साइज में लिख दे रहा हूँ, है ना, ग्रेन मतलब ग्रेन साइज। अब अगर आप इन दोनों को क्रॉस कराएँगे तो अब जो ऑफस्प्रिंग बनेंगी वो कैसे होगी, उसका प्रोडक्शन भी ज्यादा होगा और साइज भी ज्यादा होगी। तो बताइए ये जो ऑफस्प्रिंग बनी है इसके कैरेक्टर्स अपने पेरेंट्स से बेहतर नहीं है, अच्छे नहीं है, हैं, हैं। जाहिर सी बात है ये प्रोडक्शन भी ज्यादा है और साइज भी ज्यादा हो रही है, साइज भी ज्यादा बड़ी हो रही है, तो ये अपने पेरेंट्स से बड़े होंगे। अब इनका अगर आप सोचिए, अगर आप ये जो सीड, जो ये ग्रेन बन रहे हैं, ये जिसका प्रोडक्शन भी ज्यादा है, साइज भी अच्छी है, अगर आप इनका, अगर आप इन सीड से खेती करेंगे तो क्या होगा, प्रोडक्शन ज्यादा नहीं होगा? होगा। तो ये ज्यादा अच्छे माने जाते हैं। इस वक्त दुनिया में एग्रीकल्चर फील्ड में चाहे वेजिटेबल के फॉर्म हो, चाहे आप क्रॉप्स, क्रॉप फील्ड्स हो, सीरियल्स हो, चाहे आपके फ्रूट्स हो, मैक्सिमम हाइब्रिड इस्तेमाल हो रहे हैं, ठीक है। तो हाइब्रिड वेराइटी जो होती है ये क्या होती है, प्रोडक्टिव ज्यादा होती है, बात सही है, और मैंने बता भी दिया क्यों प्रोडक्टिव होंगी। लेकिन इनके साथ एक दिक्कत होती है, अभी मैं उसको डिस्कस करूँगा। इनके साथ दिक्कत होती है, but production of these seeds is costly. अब मैं ये बताऊँगा क्यों कॉस्टली होता है। तो क्या बताया मैंने कि प्रोडक्शन ऑफ सीड जो है वो कॉस्टली होता है, टाइम कंज्यूमिंग होता है। हाँ, such seed do not maintain hybrid vigour in progeny due to segregation of character या जीन्स इनटू मियोसिस। देखो क्या कह रहा है कि ये बात तो सही है कि ये जो हाइब्रिड वाइगर, ये सॉरी हाइब्रिड, ये सीड चाहे ये सीड, ये जो हाइब्रिड सीड्स है, ये बात सही है कि इनका प्रोडक्शन ज्यादा होता है, लेकिन इनके सीड्स को आप ईयर टू ईयर इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। यानी ऐसा नहीं हो सकता है कि ये वाला मान लीजिए सीड है, ये सीड आपने बनाया और इससे आपने खेती की, इससे खेती कर ली और खेती करने के बाद भाई चावल से जो सीड आया क्या आप अगले साल के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं? मान लीजिए आपने 2016 में, सन 2016 में ये प्रोडक्शन और टेस्ट वाला जो मैंगो है इसका सीड इस्तेमाल किया और आप ये चाह रहे हैं कि इसी से जो सीड आए उसी को हम लोग 2017 में इस्तेमाल कर लें। सर 2017 में जो सीड आए उसी से 2018 में इस्तेमाल कर लें इन प्लांट से। तो क्या ये पॉसिबल है? ये पॉसिबल नहीं है। क्यों पॉसिबल नहीं होता? क्योंकि कैरेक्टर्स बेटा सेपरेट हो जाते हैं। यानी अगर जैसे ये प्रोडक्शन और टेस्ट है, ये सिर्फ एक ही बार आ सकता है। अब आप अगर ऐसा करेंगे कि अगली बार इसको फिर ग्रो कराने की कोशिश करेंगे इसी को, यानी एक साल में तो ठीक है चल जाएगा, अगले साल में जब आप फिर ग्रो कराएँगे तो अब जो ऑफ स्प्रिंग बनेगी तो कैरेक्टर इस तरीके से सेपरेट कर जाएँगे, तो हो सकता है कि एक, एक सीड कैसा हो जाए जिसमें प्रोडक्शन अच्छा हो और एक सीड कैसा हो जिसमें टेस्ट अच्छा हो। तो क्या होते हैं, कैरेक्टर्स सेपरेट कर जाते हैं। इसीलिए हाइब्रिड सीड्स को हम लोग ईयर टू ईयर इस्तेमाल नहीं करते हैं। यही इसकी सबसे बड़ी खामी होती है, खराबी मानी जाती है। तो क्या मैंने कहा कि such seed do not maintain, do not maintain their hybrid characters या hybrid vigour in progeny. Hybrid vigour मैंने यही बताया कि जो हाइब्रिड्स होते हैं वो अपने पेरेंट्स से अच्छे होते हैं, कैरेक्टर्स जो होते हैं उनके पेरेंट्स से सुपीरियर होते हैं, इसे ही हम लोग हाइब्रिड वाइगर कहते हैं। तो अब जाहिर सी बात है, मैंने आपसे कहा कि ईयर टू ईयर मेंटेन नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर ये दो हज़ार, टू हज़ार, एक एग्जाम्पल समझने के लिए कि अगर ये टू, 2016 में मेंटेन हुआ है तो 17 में नहीं चल पाएगा, क्योंकि 17 में अगर आप सेम सीड ग्रो करेंगे तो होगा क्या, इसी से, इससे जो इस, ये जो प्लांट है इससे निकलने वाला जो सीड है वो ग्रो, ग्रो अगर करेंगे तो क्या दिक्कत होगी? दिक्कत ये होगी कि कुछ प्लांट ऐसे होंगे जिनकी प्रोडक्टिविटी ज्यादा हो जाएगी और कुछ प्लांट ऐसे होंगे जिन-, जो कि ज्यादा टेस्ट होंगे, जो ज्यादा टेस्टी होंगे, यानी कैरेक्टर्स सेपरेट कर जाते हैं। भाई आप याद करिए, जो लोग खेती किसानी को कुछ थोड़ा मोड़ा जानते हैं, पुराने टाइम में, यानी जब ये इस तरह की टेक्निक नहीं थी, पुराने टाइम में सीड कैसे आता था भाई? पुराने टाइम में सीड कैसे आता था भाई? आलू कैसे बोया जाता है? पोटैटो। भाई आलू को ही आप का-, आलू को ही काट के आप उसके इस तरीके से कट करिए कि उसमें बर्ड्स आ जाएँ और आप उसे एक आलू से आप 10 आलू ग्रो, ग्रो करा सकते हैं। आप शुगर केन के केस में देख लीजिए, शुगर केन के देख, के केस में देख लीजिए, शुगर केन की जो स्टेम होती है उसे कट करके उसे लगा के ग्रो कर-, किया जाता है। तो असल में जो सीड्स होते थे, एक बार आपने ग्रो किया, ये पुराने टाइम में एक बार आपने ग्रो किया, फिर जब आपने जब चावल या गेहूँ निकाल लिया तो उससे जो सीड मिला फिर आपने रख लिया ताकि वो अगले साल इस्तेमाल करेंगे। फिर अगले साल आपने फिर क्या किया, फिर आपने सीड्स रख लिए ताकि उसके आगे के साल में इस्तेमाल कर लेंगे। नॉर्मल पुराने केस में तो यही होता था, लेकिन अब जो नई टेक्नोलॉजी आई है, जब से हाइब्रिड सीड्स आने लगे हैं, अब ये नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि कैरेक्टर्स के सेपरेट होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो वही मैंने आपसे कहा कि such seed do not maintain hybrid vigour in progeny due to segregation. Segregate मतलब होता है अलग-अलग हो जाना, बट जाना। मैंने क्या कहा, अभी तो प्रोडक्शन और टेस्ट वाला है, लेकिन अगर हम इसको अगले साल फिर ग्रो कराएँगे तो क्या हो जाएगा कि ये टेस्ट के बटने के चांसेस रहेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें मियोसिस हो जाती है। अगर मियोस, अगर अच्छा, क्यों, क्यों ऐसा हो रहा है कि ये टेस्ट बड़े आ रहा है? एक सवाल ये भी है कि क्यों ऐसा टेस्ट, टेस्ट बड़े आ रहा है। अगर हम अगले सा-, अगले साल में मान लो, अगर हम ये 2016 में ग्रो करते हैं और इस प्लांट से निकलने वाला जो सीड है, हम सोच रहे हैं कि यार उसको 2017 में ग्रो करा लें, और 2017 में जो प्लांट जो ग्रो करेगा उससे जो सीड हम 2018 में ग्रो करा लें, तो इससे क्या होगा, एक बार हमने सीड खरीद लिया, अब अगले साल हमें सीड नहीं खरीदना पड़ेगा। लेकिन इस हाइब्रिड वाइगर के साथ ये दिक्कत होती है कि आपको हर साल नया सीड मार्केट से खरीदना पड़ता है, जो कि फार्मर्स के लिए, किसानों के लिए बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि हाइब्रिड सीड्स बहुत महँगे आते हैं। तो क्या प्रॉब्लम होती है, अब तुम खुद बताओ, यहां पे प्रोडक्शन है, टेस्ट है। अब अगर अगली बार, यानी ये तो, ये तो 2016 का मामला है, अब जब अगर 2017 में ग्रो कराते हैं, अब अगर ऐसा कुछ हम कर लें कि इसमें हम मियोसिस होने ही ना दें, हम मियोसिस ना होने दें और इसी सीड को डायरेक्ट हम डेवलप करा लें, डायरेक्ट डेवलप करा लें किसमें, 2017 में, तो क्या होगा, प्रोडक्शन भी रह जाएगा और टेस्ट भी रह जाएगा। बोल भाई, अब अगर हम क्या करें, फिर इसी सीड को हम 2018 में फिर ग्रो करा लें, वहां पर भी हम क्या करने दें, मियोसिस ना होने दें और डायरेक्ट हम माइटोसिस करवा लें, तो क्या होगा, कैरेक्टर मेंटेन रह जाएँगे या नहीं मेंटेन रह जाएँगे? बोल भाई, कैरेक्टर मेंटेन रह जाएँगे या नहीं मेंटेन रह जाएँगे? यही हम करेंगे। हमारी आगे कोशिश यही है, अब साइंस पूरी दुनिया में कोशिश यही है कि हम जो हाइब्रिड सीड्स है ना, उन्हें किसी तरीके से एपोमिटिक सीड बनाते हैं, क्योंकि तुम्हें पता है कि एपोमिटिक में मियोसिस होती नहीं है, सिर्फ माइटोसिस होती है। तो एक बार जो कैरेक्टर आपने सीड में आ गया वो कभी लॉस नहीं हो पाएगा। ठीक है, वही चीज देखो, due to segregation of characters या जीन इनटू मियोसिस। अब देखो, if the hybrids are made into apomictic, जो बात अभी मैंने कही, अगर हम हाइब्रिड्स को एपोमिटिक बना लेते हैं, ठीक है, there will be no segregation of genes due to no meiosis. तब क्या होगा, सेग्रीगेशन ऑफ कैरेक्टर्स, सेग्रीगेशन मतलब बंटवारा, सेग्रीगेशन ऑफ कैरेक्टर्स नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि, अ, मियोसिस एब्सेंट होती है। बेटा बहुत कॉन्सेप्चुअल चीज है ये, समझिए, क्योंकि मियोसिस नहीं होती है। तब हम क्या होगा, तब क्या फायदा होगा? तब फायदा ये होगा कि एपोमिटिक हाइब्रिड सीड जो होगी, हर साल हमें नया खरीदना नहीं पड़ेगा। अभी तक किसानों के लिए क्या दिक्कत है कि हाइब्रिड सीड हर साल खरीदते हैं। आप किसी किसान से या अगर आप लोग खुद खेती किसानी वाले घर, घर से हैं तो जरा पूछेगा अपने बूढ़ों से, अपने फादर से कि क्या प्रॉब्लम होती है, तो वो बताएँगे कि हाइब्रिड सीड जो होती है वो हर साल खरीदना पड़ता है।
तो हर साल क्यों खरीदना पड़ता है, यही एक प्रॉब्लम है, ठीक है। तो अगर हम ऐसा करते हैं कि एपोमिटिक हाइब्रिड सीड्स हम डेवलप कर लेते हैं, अभी ये है नहीं, लेकिन हम पूरी दुनिया के साइंटिस्ट इस पे वर्क कर रहे हैं कि एपोमिटिक हाइब्रिड सीड्स को डेवलप कर लिया जाए। उससे फायदा क्या हुआ, so the apomictic hybrid seeds can be used year after year, which will reduce the cost of purchasing hybrid seeds every year. जिस तरीके से हर साल हाइब्रिड सीड्स को हम खरीदते हैं, और अगर हम एपोमिटिक सीड बना लेते हैं, एपोमिटिक हाइब्रिड सीड्स, तो इससे फायदा क्या होगा कि हमें हर साल सीड नहीं खरीदना पड़ेगा, और एक साल हमने खरीद लिया वो बहुत दिन तक चलता रहेगा। समझ में आया बेटा? बोलो, बोलिए, क्वेश्चन समझ में आया कुछ? ठीक है। अब देखो, किस कुछ क्वेश्चन अगर मैं पूछूं तो उसका आंसर आप लोग क्या बता पाएंगे इसी से रिलेटेड, जो टॉपिक हमने पढ़ा है उसी से रिलेटेड। और ये जो क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं ये आप बोर्ड के स्टूडेंट्स के लिए आया हुआ है, उनके बोर्ड में क्वेश्चन पूछा हुआ है। क्वेश्चन ही पूछ रहा है कि hybrid seeds have to be produced year after year, why? क्यों हाइब्रिड सीड्स को हर साल, हर साल नया प्रोड्यूस करना पड़ता है, या किसानों के टर्म्स में बात करें कि तो हर साल नया खरीदना पड़ता है, क्यों? तो आप ये कहेंगे क्योंकि हाइब्रिड सीड्स जो होते हैं हर साल, अगर हर बार, अगली बार अगर आप उसे जर्मिनेट करने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, उनके कैरेक्टर्स या जीन सेग्रीगेट कर जाएंगे, जिसकी वजह से हाइब्रिड जो उनकी हाइब्रिड नेचर था वो नहीं रह जाएगा। ठीक है। अच्छा, अब दूसरा अगर क्वेश्चन मैं पूछूं, क्वेश्चन क्या बेटा? क्वेश्चन ये है कि apomictic seed is advantage to the farmers.
एपोमिटिक सीड जो है वो फार्मर्स के लिए बहुत ज्यादा एडवांटेज है। क्यों आखिर आप ये बताइए, क्योंकि एपोमिटिक जो हाइब्रिड सीड्स है वो, अ, ईयर टू ईयर नहीं खरीदना पड़ेगा, जिसकी वजह से ये जो एपोमिटिक हाइब्रिड सीड्स जो है वो फार्मर्स के लिए कॉस्ट इफेक्टिव होंगे। ठीक है, कॉस्ट इफेक्टिव होंगे, इसीलिए उन्हें हर साल ये चीज नहीं खरीदना पड़ेगा। ठीक, ये हो गया बेटा एपोमिटिक सीड। अब नेक्स्ट कंसेप्ट हम लोग चलते हैं पॉली एम्ब्रियोनी पे। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा पॉली एम्ब्रियोनी। पॉली एम्ब्रियोनी क्या होता है? जैसे नाम से समझ में आ रहा है, presence of more than one embryo in a seed, यानी एक से ज्यादा सीड हो, एम्ब्रियो होना सीड में, इसे ही हम लोग क्या कहते हैं? Polyembryony. Polyembryony को बेटा सबसे पहले डिस्कवर किया था ल्यूवेनहॉक ने, ठीक है, ल्यूवेनहॉक ने सिट्रस में। और जो पॉली एम्ब्रियोनी जो है ये मैक्सिमम पाई जाती है mainly found in, found in citrus, और सिट्रस में भी मेन ऑरेंज के केस में या मैंगो के केस में या अनियन के केस में। तो बेटा ये तीन चार इंपॉर्टेंट है जिनमें ज्यादातर पॉलीएम्ब्रियोनी पाई जाती है। ठीक है, पॉलीएम्ब्रियोनी मतलब एक से ज्यादा एम्ब्रियो होना सीड में। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, अब पॉलीएम्ब्रियोनी जो है, पॉलीएम्ब्रियोनी अलग-अलग तरह की डिफरेंट टाइप्स की होती है, है ना। पॉलीएम्ब्रियोनी अलग-अलग तरह की होती है बेटा। देखो, एक होती है सबसे पहले सिंपल पॉलीएम्ब्रियोनी। सिंपल पॉलीएम्ब्रियोनी का मतलब होता है कि एक से ज्यादा एग का फर्टिलाइजेशन हो जाना, एक से ज्यादा एग का, देखो fertilization of more than one egg in more than one embryo sac. अगर ऐसी कंडीशन हो जाए कि मान लो एक ओव्यूल हो, ओव्यूल तो एक हो लेकिन एक ओव्यूल में एक से ज्यादा एम्ब्रियो सैक हो, अब वहां पर मान लीजिए एक से ज्यादा पॉलन ट्यूब आ गया तो क्या होगा, एक पॉलन ट्यूब का एक मेल गैमीट एक एग से मिल जाएगा, एक एम्ब्रियो सैक के एग से मिल जाएगा, और दूसरे वाले पॉलन ट्यूब जो है वो दूसरे एम्ब्रियो सैक के एग से मिल जाएगा। तो एक से ज्यादा एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होगा या नहीं होगा?
अरे भाई एक ओव्यूल में अगर एक से ज्यादा एम्ब्रियो सैक हो सकता है ना, कंडीशन है, हो सकता है, तो एक से ज्यादा एम्ब्रियो सैक होगा तो एक से ज्यादा पॉलन ट्यूब भी आ सकते हैं। तो इससे क्या होगा, एक से ज्यादा एम्ब्रियो सैक नहीं फॉर्म कर जाएगा, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे सिंपल पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। दूसरा है मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियोनी। मिक्स्ड पॉलीएम्ब्रियोनी का मतलब यह होता है कि जब सिनर्जिड या एंटीपोडल जो सेल्स होती हैं वो भी फर्टिलाइज कर जाती हैं। अरे भाई एक, एक एम्ब्रियो में, ये एम्ब्रियो है, एक एम्ब्रियो है, ये तो हो गई एग, ये, ये एग है, ये क्या बनाएगी, ये तो एम्ब्रियो बनाएगी ही, ये नॉर्मल एम्ब्रियो बनाएगी ही। मान लीजिए अगर सिनर्जिड भी फर्टिलाइज कर गई तो ये भी क्या बनाएगी, एम्ब्रियो बना लेगी। तो यहां पर कितने एम्ब्रियो बने, दो बने, एक तो नॉर्मल होगा और एक सिनर्जिड से बनेगा। उस तरह के हम लोग मिक्स्ड या पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं, जो कि सिनर्जिड भी इन्वॉल्व हो सकता है और एंटीपोडल मैक्सिमम सिनर्जिड होता है, ठीक है। थर्ड है क्लीवेज एम्ब्रियोनी। देखो ये काम की चीज है, ये पूछा जाता है तुम्हारे। क्लीवेज एम्ब्रियोनी, क्लीवेज एम्ब्रियोनी ये जिम्नोस्पर्म में पाया जाता है और जिम्नो एंजियोस्पर्म में काफी रेयर होता है, मैक्सिमम जिम्नोस्पर्म में, आप, आप अपने लेवल तक यही जानिए जिम्नोस्पर्म में होता है। और जिम्नोस्पर्म में भी एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है पाइनस, ठीक है, याद रखना पाइनस के केस में क्या होता है, जो मेन एम्ब्रियो होता है, क्लीवेज मतलब समझ में आ रहा है, जो मेन एम्ब्रियो है ये मेन एम्ब्रियो है, ठीक है, जो कि कैसे बना है, एग जो है वो मेल गैमीट से फर्टिलाइज करके एम्ब्रियो बन गया। अब अगर ये एम्ब्रियो मान लीजिए, अगर मैं कहूं कि कई फॉर्म्स में टूट जाएगा, तो अब आप कह सकते हैं कि यहां पर चार एम्ब्रियो बनेगा। तो ये इस तरह का जो एम्ब्रियो होता है जिसमें क्लीवेज होती है, ब्रेकडाउन होता है, यानी मेन नॉर्मल एम्ब्रियो बनेगा, उस नॉर्मल एम्ब्रियो जो है, ये नॉर्मल एम्ब्रियो है, अगर इसमें ब्रेकडाउन हो जाए, है ना, अगर इस में ब्रेकडाउन हो जाए तो बहुत से एम्ब्रियो बन जाएंगे। तो वो केस आपके पाइनस में पाया जाता है और उसे हम लोग क्या कहते हैं, क्लीवेज एम्ब्रियोनी कहते हैं। लास्ट है बेटा, इसे हम लोग एडवेंटिव एम्ब्रियोनी पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं, एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियोनी कहते हैं। ये कहां पाया जाता है, ऑरेंज है, मैंगो है, उसमें के सीड में होता है कि ये जो न्यूसिलस या इंटेगुमेंट, अभी मैंने इससे पहले आप लोगों ने पढ़ा है बेटा, अभी मैंने आप लोगों को जब एपोमिटिक सीड पढ़ा रहा था तो वहां पर जो दूसरा वाला तरीका था उसमें जो एडवेंटिव एम्ब्रियोनी स्पोरोफिटिक बडिंग मैंने आप लोग पढ़ाई थी, वही चीज है कि अगर क्या हो कि in orange seed embryo originate by adventive embryony from diploid cells of nucellus या इंटेगुमेंट, ठीक है, जो उसकी जो, जो, डिप्लॉयड सेल से या न्यूसिलस की सेल से अगर फॉर्मेशन होने लगे, यानी यहां पर देखो दो तरीका हो जाएगा। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, जैसे सिट्रस के केस में है, सिट्रस के केस में है। सिट्रस में बता दूं मैं आपको, दो से चालीस एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है, two to forty, two to forty embryo का फॉर्मेशन होता है। इसमें जो एक होगा ना, वो एक एम्ब्रियो वो नॉर्मल एम्ब्रियो होता है। नॉर्मल मतलब समझ रहे हो ना भाई तुम लोग, नॉर्मल मतलब मेल गैमीट जो है वो फीमेल गैमीट से मिलके जाइगोट से एम्ब्रियो बनेगा, वो नॉर्मल होगा। और लगभग थर्टी नाइन कैसे होंगे, वो एडवेंटिव एम्ब्रियोनी होंगे या एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियोनी होंगे। और उसमें भी कौन मेन इन्वॉल्व होता है, न्यूक्लियस मेन इन्वॉल्व होता है। ठीक है बेटा, तो ये क्या होगा आपका एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियोनी। एडवेंटिव पॉलीएम्ब्रियोनी में क्या होगा, नॉर्मल क्या होता है कि एक तो सीड बनेगा ही, ए, एक तो नॉर्मल एम्ब्रियो बनेगा, उसके अलावा जो न्यूसिलस की सेल्स होती हैं वो डायरेक्ट डेवलप कर करके एम्ब्रियो का फॉर्मेशन करेंगी, जैसे मैंने एक सिट्रस का एग्जांपल आप लोगों को दिया। इसीलिए आप ऑरेंज के केस में देखेंगे, अगर आप सिट्रस को इस तरीके से ब्रेक करती हैं ना, स्क्वीज करती हैं, तो आपको वहां क्या मिलेगा, बहुत से एम्ब्रियो मिलेंगे डिफरेंट साइज के। तो ये जो बहुत से मेनी एम्ब्रियो में क्या क्या है, एक एम्ब्रियो तो नॉर्मल एम्ब्रियो होगा, उसके अलावा एम्ब्रियो कहां से मिलेंगे तुम्हें, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी से मिलेंगे। एक मिनट, ठीक है, ठीक है बेटा, यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया कि पॉलीएम्ब्रियोनी मतलब एक से ज्यादा एम्ब्रियो बनेंगे। तो एक तो एम्ब्रियो बनेगा ही, जब एक से ज्यादा की हम बात कर रहे हैं तो जो उसमें एक एम्ब्रियो जो होगा वो तो नॉर्मल एम्ब्रियो होगा, उसके अलावा जो एम्ब्रियो होंगे उसके अलग-अलग तरीके हैं, उसमें डायरेक्ट न्यूसिलस या इंटेगुमेंट की सेल भी डेवलप कर सकती है, या वो, अ, क्लीवेज यानी ब्रेकडाउन से भी हो सकता है, या सिनर्जिड या एंटीपोडल सेल्स आपस में फर्टिलाइज कर सकते हैं, और सबसे लास्ट में एक से ज्यादा फर्टिलाइजेशन एग से भी हो सकता है। तो ये हो गया पॉली एम्ब्रियोनी। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेशन में चलते हैं बेटा, जो कि है क्वेश्चन आंसर सेशन। ठीक है, क्वेश्चन आंसर सेशन है। इस चैप्टर में अगर आप देखिए तो हमने हर वीडियो के बाद पांच छह क्वेश्चन पे प्लस चैप्टर पढ़ाने के दौरान भी हमने कई क्वेश्चंस पे डिस्कशन किए हैं। तो, अ, अब इस, इस चैप्टर में देखते हैं क्या क्वेश्चन है कि in case of polyembryony, ये पॉली एम्ब्रियोनी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा है उसने। An embryo A develop from synergid, ये कह रहा है कि ए जो है, ए एम्ब्रियो जो है वो सिनर्जिड से डेवलप कर रहा है, ठीक है। And embryo B is develop from nucellus, ये जो बी, बी एम्ब्रियो है वो न्यूसिलस से डेवलप कर रहा है। स्टेट the ploidy, अच्छा अच्छा है, इसने प्लॉइडी पूछ दी है, ए और बी की प्लॉइडी, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन, प्लॉइडी पूछिए, बताओ कैसे होगा बेटा। इस तरह के इतने क्वेश्चन लगवा चुका हूं तुम लोगों को कि तुम लोगों को अगर रात में सोते वक्त भी मैं उठा के पूछूं कि इसका, इसका क्या आंसर होगा तो तुम लोग बता देना चाहिए।
इतने ज्यादा मैं बेटा इसके क्वेश्चन तुम लोग को लगवा चुका हूं कि अभी कुछ बचा ही नहीं है। इस तरह के क्वेश्चन तो तुम लोग के लिए चुटकियों में सॉल्व हो जाएंगे, चुटकियों में तुम लोग सॉल्व करोगे, इसमें दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। बताओ फट से क्या आंसर होगा। प्लॉइडी बताओ ए और बी की, जो ए एम्ब्रियो और बी एम्ब्रियो का प्लॉइडी बताओ। अरे भाई सिनर्जिड क्या होता है? बाक बेवकूफ, सिनर्जिड एन नहीं होता है। और एंटी सिनर्ज और न्यूसिलस क्या होती है? टू एन होती है, खत्म। Polyembryony है ना, तो यानी इससे बन रहा है, तो ये अगर एन है तो ये भी एन हो जाएगा, ए एम्ब्रियो भी एन है, और अगर ये टू एन है तो ये भी टू एन हो जाएगा, खत्म। भाई सिनर्जिड से डेवलप कर रहा है तो कोई फर्टिलाइजेशन तो नहीं, डायरेक्ट वो डेवलप कर रहा है ना। इसी तरीके से न्यूसिलस से अगर डेवलप कर रहा है कोई फर्टिलाइजेशन तो नहीं, डायरेक्ट डेवलप कर रहा है ना। तो क्या मतलब इसका? मतलब ये कि अगर जो इस, इसकी प्लॉइडी होगी वही इसकी प्लॉइडी हो जाएगी, यानी सिनर्जिड अगर एन है तो ए भी एन हो जाएगा, ए एम्ब्रियो जो है, और अगर न्यूसिलस टू एन है तो बी वाला एम्ब्रियो जो है वो भी टू एन हो जाएगा। बोल बेटा सुनना है? चलो आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन तो बहुत लंबा तंबा है एकदम। क्वेश्चन टू क्या है? सम डाइशियस स्पीसीज, अच्छा भाई, have the X Y genotype for male. अच्छा तो ये कह रहे हैं कि जो मेल है वो एक्स वाई है, ठीक, and X X for female, ठीक है भाई, फीमेल ये कह रहे हैं एक्स एक्स है। After double fertilization what would be the genotype of endosperm and embryo. ठीक है भाई, क्वेश्चन तो आसान है। इन्होंने एंडोस्पर्म और एम्ब्रियो का जीनोटाइप पूछा है, इन्होंने एंडोस्पर्म और एम्ब्रियो का जीनोटाइप पूछा। बताओ कैसे करोगे, सोचो कुछ। ऑप्शन अभी देखो ही मत, पहले यहां से कर लो। पहले ये मैंने बता दिया मेल ये है फीमेल ये है, खत्म। अब एंडोस्पर्म निकाल लो, तो आसान है ना। सोचो कैसे करोगे। अरे यार देखो, मेल के दो गैमीट बनेंगे, एक्स बन सकता है और वाई बन सकता है। इसी तरीके से फीमेल के दो गैमीट बनेंगे, एक्स बन सकता है, एक्स बन सकता है, दोनों एक्स ही बनेंगे। यही तो होगा, बोल भाई, यही तो होगा ना। अब देखो तुम, अब अगर एम्ब्रियो बनाना है तुम्हें, एम्ब्रियो है ना, अगर एम्ब्रियो बनाना है तो उसमें क्या होता है, एक मेल गैमीट होता है और एक फीमेल गैमीट होती है। तो मान लेते हैं, मान लेते हैं ये वाला जो मेल गैमीट है वो इससे मिल रहा है, भाई किसी भी फीमेल से, फीमेल में तो दोनों एक्स एक्स है, तो ये मान लो इससे मिलेगा तो वो एक्स बनाएगा, है ना, या मान लीजिए अगर ये वाला मिले तो एक्स वाई बनाएगा।
बोल भाई, यही तो होगा। अच्छा, और अगर इंडोस्पर्म बने तो? इंडोस्पर्म तुम्हें पता है क्या होता है, फीमेल का दो होता है, याद करो पोलर न्यूक्लियाई में एक, एक होगा एक्स, एक होगा एक्स, और मेल गैमीट आता है। अब मे, मेल गैमीट यहां पर दो भी हो सकता है, ये भी इससे मिल सकता है और ये भी मिल सकता है। यानी क्या कंडीशन होगी, देखो फीमेल तो एक्स एक्स, और अगर मेल गैमीट मान लो एक्स है तो ट्रिपल एक्स हो गया। और अगर फीमेल कैसी है, अरे सॉरी मेल अगर मान लो मेल गैमीट कैसे बना रहा है वाई, तो क्या होगा एक्स एक्स वाई, ये कंडीशन होनी चाहिए। यानी इन दोनों में से कोई एक कंडीशन होगी, या ये कंडीशन बनेगा या ये बनेगी, देखते हैं। ठीक है बेटा, या ये कंडीशन बनेगी या ये कंडीशन बनेगी। दिख रहा है तुम लोग को? नहीं दिख रहा है थोड़ा जूम कर लेना, है ना, थोड़ा छोटा छोटा हो गया ये। या ये कंडीशन बनेगी या ये कंडीशन बनेगी, इन दोनों में से कोई एक कंडीशन होगी। अब देखते हैं क्या कह रहा है कि एम्ब्रियो एक्स एंड एन नहीं, ये तो हो ही नहीं सकता। एक्स कैसे होगा भाई, एम्ब्रियो तो टू एन होता है ना, तो एक्स हो ही नहीं सकता, ये तो एन कह रहा है, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। इधर आ जाओ, बी कह रहा है कि embryo X X and endosperm double X, ना ये भी पॉसिबल नहीं है, नहीं पॉसिबल है ना भाई। इसमें तो हम बात ही नहीं करेंगे क्या बन सकता है नहीं बन सकता, तुम देखते ही कह दोगे नहीं हो। क्यों? क्योंकि एंडोस्पर्म थ्री एन होता है ना बेटा, यहां पे तो टू एन दिखा रहा है, ये तो डिप्लॉइड दिखा रहा है, तुम कह दो ये आंसर नहीं हो सकता। आगे चलो, आगे कह रहा है कि एम्ब्रियो एक्स एक्स हो सकता है एंड इंडोस्पर्म ट्रिपल एक्स हो सकता है। ये बात तो ठीक है, है ना, ये बात ठीक है। उसने देखो मैंने कहा है देखो या ये वाला बनेगा या ये वाला बनेगा। इसने बात सही की है कि मेल एक्स एक्स हो, अरे इंडोस्पर्म ये, ये बन सकता है, या अब दूसरे वाला केस में देखते हैं एक्स वाई भी सही कहा है, लेकिन उसने एक गलती कर दी, इसने एक्स इंडोस्पर्म को एक्स वाई वाई कह दिया और ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि एक्स एक्स वाई होता है, यानी ये भी नहीं हो सकता। अब चौथा देखते हैं, embryo X X and embryo sperm endosperm triple X, यहां तक तो बात सही कहा इसने। आगे देखते हैं कि ये बात सही कह रहे हैं, embryo X Y X Y and endosperm is X X Y, एकदम सही बात कह दी, यानी आंसर हमारा क्या आएगा, डी। बोलो बेटा कितना बढ़िया क्वेश्चन था, है ना। ये क्वेश्चन मैंने आपको बताया, ये बी, ये, अ, आईसी, आईसी के में के क्वेश्चन है एंट्रेंस के, IC Bangalore, Indian Institute of Science, top का रिसर्च सेंटर है ये, वहां के ये क्वेश्चंस हैं, ये उसके एंट्रेंस में पूछे गए जो मैं आपको करवा रहा हूं। और आप लोग कैसे चुटकियों में कर ले रहे हैं, क्यों? क्योंकि आपको इस तरह के क्वेश्चन मैंने बहुत से प्रैक्टिस करा रखे हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अब हम लोग।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा कि the embryo of citrus is form by, देखो सिट्रस किसने कहा है और आपको पता है कि सिट्रस में पॉलीएम्ब्रियोनी होती है, ठीक है, पॉलीएम्ब्रियोनी होती है, is form by the process of. अब पॉलीएम्ब्रियोनी होती है, बता चुका हूं, एक एम्ब्रियो तो नॉर्मल होता है, एक तो नॉर्मल होता है और एक और उसके अलावा कैसे होते हैं, एडवेंटिव होते हैं। नॉर्मल भी कैसे बनता है, सिंगैमी से बनता है। बोलो बेटा, सिंगैमी से ही तो बनता है, यही तो होता है। अब इसमें देखते हैं हम लोग, कह रहा है कि ओनली एडवेंटिव एम्ब्रियोनी, नहीं सिर्फ ओनली नहीं होता है, क्योंकि नॉर्मल वाला कैसा होता है, वो तो सिंगैमी होता है ना, तो यानी ये नहीं हो सकता। दूसरा आ जाओ, कह रहा है कि एडवेंटिव एम्ब्रियोनी प्लस सिंगैमी, हाँ ये होगा, ठीक है। बोलो बेटा, समझ में आ गया, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी प्लस सिंगैमी ही वाला आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, perisperm differs from endosperm. Okay, ये पेरिस्पर्म क्या होता है भाई, पढ़ाया हूं। पेरिस्पर्मिक सीड या पेरिस्पर्मिक सीड क्या होता है, वो सीड जिसमें न्यूसिलस बचा रह जाए, उसे ही तो कहते हैं पेरिस्पर्मिक सीड, उसी कंडीशन को पेरिस्पर्म कहते हैं। यानी जिसमें, यानी न्यूसिलस की जो सेल्स होती है वो प्रेजेंट होती है, न्यूसिलस की सेल जो है वो पूरी तरीके से खत्म नहीं हो पाती बल्कि प्रेजेंट होती है। और मैंने आपको बताया था ये कहां कहां पाया जाता है, एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखिएगा, नाइग्रम, और दूसरा इंपॉर्टेंट है इसमें बीट, है ना। ये दो एग्जाम्पल हैं इसमें जो इंपॉर्टेंट है पेरिस्पर्म में। अब कह रहा है कि पेरिस्पर्म जो है वो इंडोस्पर्म से कैसे अलग होता है, ठीक है। कह रहा है कि perisperm is having no reserve food, ये तो गलत कह रहा है। पेरिस्पर्म में रिजर्व फूड होते हैं भाई, पेरिस्पर्मिक सीड की बात हो रही है ना। मैंने आपसे क्या कहा कि पेरिस्पर्मिक सीड वो सीड होगा जिसमें न्यूसिलस प्रेजेंट होंगे, और आपको पता है कि न्यूसिलस क्या होते हैं, न्यूट्रिटिव टिश्यू होते हैं, तो इसका मतलब ये आंसर गलत होगा। दूसरे पे देखते हैं कि क्या कह रहा है कि बीइंग अ डिप्लॉयड टिश्यू, एकदम इसने सही बात कही है, क्योंकि पेरिस्पर्म यानी न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस कैसा होता है, डिप्लॉयड होता है, लेकिन इंडोस्पर्म कैसा होता है, तो ट्रिप्लॉयड होता है, यानी आंसर क्या होगा, ये बेटा आंसर होगा। सी वाले ऑप्शन देख लेते हैं वैसे। It is form by fusion of secondary nucleus with several sperm, एकदम गलत बात। Being a haploid tissue haploid नहीं होता है, बल्कि वो डिप्लॉयड होता है, ठीक है, क्योंकि न्यूक्लियस से बन रहा है, इसका मतलब वो डिप्लॉयड होगा, तो इसका आंसर होगा इसलिए बी। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या बेटा, hybrid seeds have to be produce every year. वही क्वेश्चन जो मैंने अभी आप लोगों को करवाया है Apomixis में। कह रहा है hybrid seeds have to produce every year. Hybrid seeds हर साल पैदा करना पड़ता है, हर साल पैदा करना पड़ता है। क्यों, क्यों उसको देखते हैं। उसमें ऑप्शन है कि hybrid plants become sterile in coming years. Sterile नहीं होता, स्टेराइल तो नहीं होता है, यानी स्टेराइल मतलब होता है कि आगे वो फर्दर नई ऑफस्प्रिंग का फॉर्मेशन नहीं कर सकता है, ये गलत बात है। ऑफस्प्रिंग तो फॉर्म होगी, हाइब्रिड सीड से आगे के सालों में, हाइब्रिड सीड्स में आगे के सालों में भी ऑफस्प्रिंग का फॉर्मेशन होगा, लेकिन वो ऑफस्प्रिंग कैसी होंगी, हाइब्रिड नहीं रह जाएँगे, उनके कैरेक्टर्स या उनके जीन्स जो होंगे वो सेग्रीगेट कर जाते हैं, तो इसलिए ये ऑप्शन नहीं होगा। नेक्स्ट देखते हैं, they show more heterosis in the coming year, एकदम गलत बात है। थर्ड कह रहा है कि हाइब्रिड वाइगर, हाँ हाइब्रिड वाइगर बेटा मैंने आप लोगों को बताया था, is not maintain beyond one generation. एक जनरेशन के आगे जो वो जो सुपीरियर, सुपीरियरिटी होती है जो सीड की, जिसे हम लोग हाइब्रिड वाइगर कहते हैं, ज-, uh, beyond one generation at segregation of genes begin in the second generation. एकदम इसने करेक्ट बात कही है कि एक कैरेक्ट एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन के बाद, पहले जनरेशन में तो कैरेक्टर मेंटेन रहते हैं, लेकिन दूसरे जनरेशन्स में कैरेक्टर्स के सेग्रीगेट होने लगते हैं। इसी वजह से हाइब्रिड सीड्स जो होते हैं वो फार्मर्स के लिए महँगे भी होते हैं। ठीक है बेटा, तो ये हमने कुछ क्वेश्चन लगा लिया। तो आज हमारा ये chapter, uh, sexual reproduction in flowering plant complete होता है। अब नेक्स्ट वीडियो से हम लोग जो ट्वेल्थ का आपके फर्स्ट वीडियो है, जो फर्स्ट चैप्टर है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म, वो भी, अ, वो स्टार्ट करेंगे। लेकिन इसके साथ साथ बेटा जो इस, अ, इस चैप्टर से रिलेटेड क्वेश्चंस है, मैंने आप लोगों को बहुत ईमानदारी से पूरा चैप्टर पढ़ा दिया है, आप लोग इससे अच्छे तरीके से पढ़ डालिए। फिर से बोल रहा हूं, आप लोग भी बोलते सोचते होंगे क्या सर बार बार कहते रहते हैं कि नोट्स बना लीजिए, नोट्स बना लीजिए। बेटा मुझे उसकी इंपॉर्टेंस पता है, नोट्स की क्या इंपॉर्टेंस होती है, और जो आप हैंड रिटन नोट्स होते हैं, और वो भी तब जब आपका टीचर समझा रहा हो और आप उसके साथ साथ लिखते चले जा रहे हो, उसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है। तो इसलिए आप लोग ये कंप्लीट करिए, याद करिए अच्छे तरीके से।
नेक्स्ट वीडियोस में, आगे की वीडियोस में हम लोग डीपीपी पे, अ, जो इसकी, अ, वो क्वेश्चंस जो हैं उन पे भी डिस्कशन करेंगे। इस चैप्टर से रिलेटेड जो पूरे 50 क्वेश्चन हैं, जो टॉप 50 क्वेश्चंस हैं जो लास्ट ईयर डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम पे आए, कुछ क्वेश्चन तो, काफी क्वेश्चन तो बेटा मैंने आप लोगों को यहाँ करवा दिया है वीडियोस के दौरान। एक वीडियो हम लोग सिर्फ क्वेश्चंस पे भी डिस्कशन करेंगे। Thank you for watching my video.